चलिए सभी लोगों को गुड आफ्टरनून, जो भी लोग ऑनलाइन है, जो लोग ऑफलाइन है, क्लास को करते हैं स्टार्ट। ये क्लास है आपका सहायक आचार्य का और पेपर फोर का क्लास है ये। चलिए क्लास के साथ जुड़ चुके हैं राम परवेश विश्वकर्मा, पार्थ गोस्वामी। चलिए देखिए जी, तो जैसे कि हम पढ़ रहे थे आज उसी में कुछ नया टॉपिक को करने वाले हैं। जैसे हमने आपको बताया था, ध्यान देना कि जो भी लोग न्यू स्टूडेंट है उनको घबराने का जरूरत नहीं है, हर चीज वापस से रोटेट होगा, ठीक है, हर चीज वापस से क्या होगा, रोटेट होगा। इसलिए आप निश्चिंत होकर नोट्स को प्रॉपर ढंग से बनाइए और एग्जाम के टाइम में आप ही का नोट्स ही काम आता है, ठीक है, इसलिए अपना नोट्स आपका होना चाहिए। अब देखो, जैसे x की वैल्यू, ध्यान देना, x की वैल्यू अगर माइनस थ्री से वन है, x की वैल्यू अगर माइनस थ्री से वन के बीच है और हमसे पूछ दे कि बताओ x स्क्वायर का मान क्या होगा, बताओ x स्क्वायर का मान क्या होगा, यानी जो हमारा x स्क्वायर है वह एक फंक्शन है, y बराबर x स्क्वायर एक हमारा फंक्शन है, तो आपसे पूछ रहा है बताओ x स्क्वायर का मान क्या होगा। तो कुछ लोग इसमें गलती क्या करते, ध्यान देना, उनके दिमाग में ये बात आता है सर हमें x स्क्वायर का मान पूछ रहा है तो अगर हम x स्क्वायर का मान निकालना चाहते हैं तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा वन, नाइन सेवन, जो कि ऐसा करना क्या है, बिल्कुल गलत है, ये करने का सही तरीका नहीं है। तो आखिर इस सवाल को करने का सही तरीका क्या है, इस सवाल को करने का सही रास्ता क्या है, हम उस पे आते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये सब काफी इंपॉर्टेंट चीज है जिसको अभी हम बताने वाले हैं। तो ऐसे सवालों को करने का सही रास्ता क्या है, आइए हम उस पे काम करने वाले हैं अभी। चलिए देखिए, आ जाओ। अब जैसे ये y बराबर x स्क्वायर की अगर हम बात करते हैं, ये हमारा फंक्शन है, ये हमारा क्या एक फंक्शन है, y बराबर x स्क्वायर। और अगर हम 2D में बात करें तो कभी भी x के स्क्वायर है, तो ये अगर हम 2D में बात करें तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का पार्ट है, और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का पार्ट क्या है, पैराबोला का ही पार्ट है। इसका पार्ट है, पैराबोला का पार्ट है। जैसे अगर आपको हम बता दें तो एक्स स्क्वायर बराबर होता है फोर ए वाई, यानी एक्स स्क्वायर का मतलब y, y बराबर फोर ए वाई। तो यहां से जब आप इसको देखोगे तो ये y से y कट गया, तो फोर ए बराबर वन, तो a बराबर वन बाय फोर। जब हम आपको पैराबोला पढ़ाएंगे तो इसके बारे में डिटेल से बताएंगे। ये ओपनिंग अप पैराबोला होता है, इसका ग्राफ कुछ इस टाइप से होता है, इसका ग्राफ कुछ इस टाइप से होता है।
इसका ग्राफ कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है, ध्यान देना। अब हम इस सवाल पे आते हैं जो सवाल हमारे सामने है, जो सवाल हमारे सामने, हम इस सवाल पे आते हैं। देखो तो कभी भी भूल के आप ये काम मत करना, अगर आप ऐसा करते हो तो क्या कर रहे हो, बिल्कुल गलत कर रहे हो। तो ऐसे सवालों को करने का सबसे सही तरीका क्या होता है, तो सबसे पहले हम एक ग्राफ से देखते हैं इस चीज को। ये ओपनिंग अप पैराबोला हम इसको बोलते हैं, ठीक है, ओपनिंग अप पैराबोला, ऊपर की तरफ खुलने वाला पैराबोला है। जैसे अगर हम इस सवाल पे आते हैं तो इससे सवालों को हम कैसे करते हैं, उसके बाद हम इसमें राज का बात बताएंगे, ध्यान देना। राज का बात से पहले थोड़ा सा आप इस सवाल के कॉन्सेप्ट को समझो। जैसे y बराबर एक्स स्क्वायर है, y बराबर एक्स स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर बराबर होता है फोर ए वाई, तो y से y कट गया, ये a बराबर वन बाई फोर, ये ओपनिंग अप पैराबोला होता है, इसका ग्राफ ऐसे होता है। अब देखो, अब अगर हम यहां से ध्यान से देखें तो x हमारा माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री कहां होगा बताओ, बताओ कहां होगा माइनस थ्री? माइनस थ्री इधर कहीं होगा, होगा। तो जब x की वैल्यू माइनस थ्री होगी उस कंडीशन में ये y बराबर एक्स स्क्वायर, ये क्या है हमारा y बराबर एक्स स्क्वायर, तो जब x अगर हम माइनस थ्री यहां रखेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो नाइन आएगा, तो नाइन आएगा मतलब प्लस में नाइन आएगा जो यहां कहीं होगा ये, ठीक है। दूसरा, अगर हम x की वैल्यू को वन लेते हैं, वन, अगर हम x की वैल्यू को वन लेते हैं तो वन इधर कहीं होगा, मान लो यहां होगा वन, तो x की जगह पे वन रखोगे तो y की वैल्यू वन का स्क्वायर वन होगा, तो वन का स्क्वायर वन होगा मतलब यहां कहीं होगा। मतलब हम जिस ग्राफ की बात कर रहे हैं, हम जिस ग्राफ की बात कर रहे हैं, ध्यान देना, हम जिस ग्राफ की बात कर रहे हैं वो ग्राफ कौन सा है, x की वैल्यू माइनस थ्री से वन, तो x की वैल्यू माइनस थ्री से वन, हम जिस ग्राफ की बात कर रहे हैं वो ग्राफ माइनस थ्री से वन, ये वाला ग्राफ है, दिख रहा है सबको? यानी ग्राफ हमारा यहां से कहां तक है, यहां तक, वन तक। और अगर आप इस ग्राफ में आप बोलोगे कि बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, एक्स स्क्वायर यानी y का मान क्या होगा, तो आप बताओ यहां पे y की वैल्यू मिनिमम कहां पे है, बोलो। इस ग्राफ में यहां से यहां तक अगर आप देख पा रहे हो अच्छे से, तो इस ग्राफ में y की वैल्यू मिनिमम कहां पे है, जीरो पे। तो इसका मतलब इसकी वैल्यू यानी एक्स स्क्वायर, y का मतलब एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर की जो मिनिमम वैल्यू होगी वह कहां पे होगी, जीरो पे। आप बताओ इसकी मैक्सिमम वैल्यू मतलब y की मैक्सिमम वैल्यू, एक्स स्क्वायर का मतलब y, तो y की मैक्सिमम वैल्यू कहां पे है, नौ पे, नौ पे ना, तो y की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, नाइन होगा। तो ये एक्स स्क्वायर की वैल्यू जीरो से नाइन होगी और यही सवाल का क्या होगा, आंसर। क्या बात समझ में? तो एक तो आप ग्राफिकली सवाल को कर सकते हो, एक तो आप इस सवाल को ग्राफिकली कर सकते हो। चलिए।
क्लियर? तो एक तो आप इस सवाल को ग्राफिकली ऐसे कर सकते हो, लिखो जल्दी से, जल्दी से लिखें प्लीज। दूसरा इसमें हम राज का बात भी बताएंगे, लेकिन इसके पहले कुछ सवाल को कर लो, सवाल को करना इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़े, चलिए देखिए, अगर हम, अगर हम x की वैल्यू को, अगर हम x की वैल्यू को माइनस टू से, मान लो माइनस टू से थ्री ले लिए, मान लो ऐसा हमने कर लिया, तो अब आप यहां पे देखो, आपसे बोल दे कि बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा। एक्स स्क्वायर का मतलब y की वैल्यू क्या होगी, एक्स स्क्वायर का मतलब किसकी वैल्यू, y की वैल्यू क्या होगी। ध्यान देना कैसे करोगे आप। तो जैसे इसकी ग्राफ अगर हम बोले एक्स स्क्वायर y बराबर एक्स स्क्वायर का ग्राफ, ओपनिंग अप पैराबोला, तो कुछ यूं ग्राफ बनेगा इसका, कुछ यूं ग्राफ बनेगा इसका। अगर हम x को माइनस टू लेते हैं तो माइनस टू यहां कहीं होगा, x की वैल्यू माइनस टू यहां कहीं पे होगा। क्लियर? तो अगर आप x को माइनस टू लोगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू मतलब y की वैल्यू क्या होगी, माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर होगा, तो फोर यहां कहीं होगा, प्लस का फोर। अगर हम x की वैल्यू थ्री लेंगे तो थ्री यहां कहीं होगा, तो इस x y बराबर एक्स स्क्वायर है तो यहां पे थ्री रखोगे तो थ्री यानी नाइन, नाइन यहां कहीं जाएगा, मान लो यहां नाइन होगा। मतलब हम जिस ग्राफ के जिस पार्ट का बात कर रहे हैं, जिस हिस्से की बात कर रहे हैं माइनस टू से थ्री, वो हम इस हिस्से की बात कर रहे हैं, हम वह इस हिस्से की बात कर रहे हैं, ध्यान देना, हम इस हिस्से की बात कर रहे हैं। और अगर हम इस हिस्से में एक्स स्क्वायर यानी y की वैल्यू को देखते हैं, एक्स स्क्वायर का मतलब y की वैल्यू, एक्स स्क्वायर का मतलब किसकी वैल्यू, y की वैल्यू। अगर हम y की वैल्यू को देखते हैं तो y की जो मिनिमम वैल्यू है वह जीरो है।
और इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वह क्या है, नाइन है। तो जीरो से क्या हो गया, ये नाइन हो गया। अभी मत सोचना सर नाइन ही होगा क्या हमेशा, नहीं, हम यहाँ पे सवाल वैसा ले ले रहे हैं। इसी तरीका से हम नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, एक और सवाल करते हैं, उसके बाद हम डायरेक्ट आएंगे, उसके बाद हम डायरेक्ट आएंगे, एक नेक्स्ट सवाल करते हैं। आ जाओ, देखो जैसे अगर हम x की वैल्यू को, अगर हम x की वैल्यू को माइनस फोर ले लें और माइनस फोर से अगर हम सिक्स ले लें, मान लो माइनस फोर से क्या ले लें, सिक्स ले लें, तो हमसे बोल दे बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, यानी y बराबर एक्स स्क्वायर, यानी जो फंक्शन हमारा एक्स स्क्वायर है उसका मान क्या होगा। तो सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये देखो कि इसकी जो ग्राफ है वह ये है, ओपनिंग अप पैराबोला है, कुछ यूं है, ऐसा है ग्राफ। अगर हम x की वैल्यू माइनस फोर लेते हैं तो माइनस फोर यहां कहीं होगा, और माइनस फोर का स्क्वायर करोगे, यहां देख लो भाई, यहां कहीं, ठीक है, अच्छा से बना लेना, ठीक है, थोड़ा अच्छा से बनाते हैं। माइनस फोर मान लो यहां है, मान लो यहां है, इसका स्क्वायर करोगे, x के जगह पे रखोगे तो ये सोलह हो जाएगा, सोलह मान लो यहां है, क्लियर। अब मान लो छह लोगे तो छह इधर कहीं होगा, थोड़ा और बढ़ा दो इसको ताकि आपको आनंद की प्राप्ति हो, मान लो ऐसे बढ़ा दो, ठीक है। तो अगर आप छह लोगे, छह यहां कहीं होगा मान लो, और जब आप छह का स्क्वायर करोगे, कलर ले लो, जब आप छह का स्क्वायर करोगे तो छत्तीस मान लो यहां होगा, ठीक है। मतलब हम जिस ग्राफ के जिस हिस्से की बात कर रहे हैं वह हिस्सा कौन सा है, माइनस फोर से सिक्स, ये वाला हिस्सा है। हम ग्राफ के इस हिस्से की बात कर रहे हैं, और अगर हम इस हिस्से में एक्स स्क्वायर की वैल्यू मतलब y की वैल्यू की बात करते हैं, इसकी मिनिमम वैल्यू तो जीरो है, यहाँ पे है, क्या है यहाँ पे, मतलब ये जीरो है। और इसकी मैक्सिमम वैल्यू की अगर हम बात करें तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे, छत्तीस। बोलो बात आया समझ में, बोलो बात आया समझ में, हाँ या ना बताओ, बोलो बात आया समझ में, हाँ या ना बताओ।
ठीक है, ठीक है, एक और सवाल करने के बाद हम राज के बात पे आएंगे। एक और सवाल, क्यों हम एक और सवाल कर रहे हैं, उसके पीछे राज है। ठीक है, चलिए एक और सवाल कराने के बाद हम राज की बात की ओर बढ़ते हैं। चलिए एक और लास्ट सवाल, देखो इस टाइप का लास्ट सवाल। जैसे हमने ले लिया x की वैल्यू को हमने ले लिया माइनस थ्री से हमने यहां ले लिया टू। अब हमें एक्स स्क्वायर चाहिए, यानी y की वैल्यू चाहिए, y बराबर एक्स स्क्वायर है। कुछ यूं ग्राफ बना, अभी जो आपको सिखाया गया ग्राफ कुछ यूं है, ग्राफ हमारा कुछ यूं है सर, ओपनिंग अप पैराबोला। अगर हम x माइनस थ्री ले रहे हैं तो माइनस थ्री यहां कहीं होगा, तो माइनस थ्री लेने पे ये नाइन आ रहा है, यहां होगा। और अगर हम x को टू ले रहे हैं तो टू यहां कहीं है मान लो, तो टू एक्स स्क्वायर यानी y की वैल्यू फोर होगी। तो हम ग्राफ के जिस हिस्से की बात कर रहे हैं वह हिस्सा ये है, ये है ना। और इस हिस्से में अगर हम एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू की बात करें तो मिनिमम वैल्यू तो जीरो ही है, लेकिन अगर हम इसकी मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो बताओ मैक्सिमम वैल्यू कितना है, नौ है। अब यहां से एक राज का बात समझो, राज का बात क्या है मेरे भाई, राज का बात क्या है, ध्यान देना। राज का बात यह है, राज का बात, आ जाओ राज के बात पे आते हैं। राज का बात क्या है, राज का बात यह है कि जब भी x की वैल्यू नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाए, नेगेटिव टू पॉजिटिव की तरफ बढ़े, और हमें y की वैल्यू बोले जहां y जो है वह x स्क्वायर के बराबर है, मतलब हमारा जो फंक्शन है वह x स्क्वायर के बराबर है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना है कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी, मतलब y का मतलब x स्क्वायर की जो मिनिमम वैल्यू होगी वह ऑलवेज जीरो होगी। ग्राफ से भी आप प्रैक्टिकली इस बात को देख पा रहे हो कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वह ऑलवेज क्या होगी, जीरो होगी। लेकिन जो मैक्सिमम वैल्यू इसका होगा वह क्या होगा, दोनों के स्क्वायर करने पे, पॉजिटिव का और नेगेटिव का, इन दोनों का स्क्वायर करने पे जिसका वैल्यू ज्यादा होगा, समझिएगा बात को ऑनलाइन वाले, दोनों का स्क्वायर करने पे जिसका वैल्यू क्या होगा, ज्यादा होगा, वही इसका मैक्सिमम वैल्यू होगा। आप बताओ माइनस थ्री का आपने स्क्वायर किया नाइन आया, और दो का स्क्वायर किया चार आया, कौन ज्यादा आया, नाइन। माइनस थ्री का स्क्वायर करने पे, इसका मतलब y की वैल्यू जीरो से नाइन।
यही चीज आया था, y का मतलब एक्स स्क्वायर की वैल्यू। बोलो बात समझ में आया? इसी तरह देखो पिछला सवाल, एक एक सवाल कौन दिखाते हैं आपको, बनाने का कोई जरूरत नहीं है भाई मेरे, कोई ग्राफ बनाने का जरूरत नहीं है, सवाल अपने आप आएगा। देखो हमें एक्स स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, मिनिमम जीरो होगा हमेशा, मैक्सिमम दोनों का स्क्वायर करो, माइनस चार का स्क्वायर सोलह और छह का स्क्वायर छत्तीस, तो सोलह और छत्तीस में कौन ज्यादा है, छत्तीस, इसलिए छत्तीस। देखो वही आया। अगले सवाल देखो, राज के बाद से करते जा रहे। अगला सवाल देखो, मिनिमम वैल्यू एक्स स्क्वायर का क्या होगा, जीरो होगा, दोनों का स्क्वायर करो, माइनस टू का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, बोलो कौन ज्यादा है, नौ ज्यादा है, तो नौ, देखो वही आया था। कोई भी सवाल आप इजी वे में कर सकते हो। सेम ये फर्स्ट सवाल जो हमने आपको बताया था वही कहानी। देखो एक्स स्क्वायर का मान निकालना, ये तो जीरो होगा फिक्स है। मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, दोनों का स्क्वायर करो, तीन का स्क्वायर नौ, एक का स्क्वायर एक, तो नौ और एक में कौन ज्यादा है, नौ ज्यादा है, इसलिए यहाँ नौ। ग्राफ से भी इस चीज को देख पाएगा। तो ये राज का बात ये हमें बताता है, राज का बात हमें ये बताता है, ध्यान देना, राज का बात क्या बताता है कि इसकी जब भी नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ x की वैल्यू बढ़े तो जो हमारा फंक्शन है मतलब y बराबर एक्स स्क्वायर, जो y की वैल्यू होगी उसकी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी, लेकिन मैक्सिमम क्या होगी, दोनों का स्क्वायर करने पे जो ज्यादा होगा वही होगा। जैसे अगर आप कोई भी सवाल अभी आप उठाते हो, एक सवाल हम अपने से ले लें, कोई भी सवाल अगर आप उठाते हो, जैसे x बराबर हमने ले लिया माइनस फोर से, माइनस फोर से मान लो हमने टू ले लिया, क्लियर है। अब अगर हमें बोले कि बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, तो आप झट से बोलोगे ये तो जीरो होगा, लेकिन इसकी जो मैक्सिमम होगी दोनों का स्क्वायर करो, माइनस चार का स्क्वायर सोलह, दो का स्क्वायर चार, तो आंसर क्या हो जाएगा। बोलो बात समझ आया, हाँ या ना बताओ जल्दी से, क्लियर है बात? खूब सुंदर, जल्दी से इसको कॉपी करो, जल्दी से कॉपी करें। राज का बात कॉपी हो गया, अपने हिसाब से नोट्स बनाइए। चलिए खूब सुंदर।
अगला सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। देखिए कुछ कुछ हर टाइप के सवालों को देखना है चंदन कुमार झा जी, तो हर टाइप का सवाल इंपॉर्टेंट है, आसान सवाल भी इंपॉर्टेंट है, कठिन सवाल भी इंपॉर्टेंट है। कठिन सवाल से ही रिजल्ट होता है, बात ध्यान रखिएगा, इसलिए कठिन सवाल भी करना उतना ही इंपॉर्टेंट है। अब जैसे, अब जैसे x की वैल्यू अगर आ जाओ, अगर x की वैल्यू वन से टू है, मान लो ऐसा है, x की वैल्यू एक से दो है, एक से दो के बीच है मान लो। अब ऐसे केस में अगर आपसे बोल दे कि एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, देखो अगर हम ग्राफिकली देखें, ग्राफ से अगर देखें, पैराबोला वाला ओपनिंग पैराबोला वाला ग्राफ से देखें तो इसका ग्राफ कुछ यूँ है। ग्राफ तो सर हमारा वैसे ही बनेगा, ऐसे बनेगा ग्राफ बनेगा। अब हम x की वैल्यू अगर वन ले रहे हैं तो वन यहां कहीं होगा मान लो, अगर हम x की वैल्यू वन ले रहे हैं तो वन यहां कहीं होगा, और y बराबर एक्स स्क्वायर है हमारा ये, तो वन रखोगे तो ये वन, वन का स्क्वायर वन, तो यहां मान लो यहां है वन, ठीक है। अगर हम x के जगह पे दो लेते हैं तो दो यहां मान लो कहीं है, तो दो का स्क्वायर करोगे तो चार हो जाएगा, तो y की वैल्यू चार यहां होगी। मतलब हम जिस ग्राफ के जिस हिस्से की बात कर रहे हैं वह हिस्सा कौन सा है बताओ, कौन सा हिस्सा है वह? एक से दो, x की वैल्यू एक से दो, यही हिस्सा है, यही हिस्सा है ना, इतना सा हिस्सा है। अब इतना सा हिस्सा में आप बताओ एक्स स्क्वायर की मतलब y की, एक्स स्क्वायर मतलब y, y की जो मिनिमम वैल्यू है वह कितनी है, वन है, और इसका जो मैक्सिमम वैल्यू है कितना है? तो यहां से एक बात समझ आया, क्या समझ आया कि जब कभी भी पॉजिटिव से पॉजिटिव जाए तो आपको ज्यादा काम करना ही नहीं है। राज का बात इसमें यह है कि अगर हमें पॉजिटिव से पॉजिटिव में जाना है और अगर हमें एक्स स्क्वायर का मान निकालना है तो आप डायरेक्ट निकाल दो, वन का स्क्वायर वन हो गया, दो का स्क्वायर चार हो गया, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप ग्राफिकली भी देख पा रहे हो, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ना है, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट आप इस सवाल का आंसर दे पाओगे, ठीक है। कब? जब पॉजिटिव से पॉजिटिव जाए। ग्राफ को भी आप देख लो प्रैक्टिकली कि ग्राफ से हम कैसे करते हैं चीजों को, ठीक है। लिखिए जल्दी से, पॉजिटिव से पॉजिटिव अगर जाए तो।
बिल्कुल चंदन कुमार झा जी, आप बस पढ़ने पे ध्यान दीजिए, अच्छे से नोट्स को प्रॉपर बनाइए, जल्दी करना है, रिकॉर्डेड वाला ऑप्शन है, रिकॉर्डेड वाले से रिवीजन करके आइए, यहाँ पे क्लास को वापस करिए, हर चीज याद होता चला जाएगा। जो रिकॉर्डेड में डाला हुआ उसको वहां से पढ़िए, यहाँ पे उसका रिवीजन करिए। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता चला जाएगा और चीजें अपने आप याद भी होते चले जाएगी कि कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट एक एक कॉन्सेप्ट आपके जबान पे बैठ जाएगा। तो मेहनत आपको करना है, आपके पास हर रास्ता उपलब्ध है ऐप पे। जो आपका ऐप है उसमें रिकॉर्डेड वीडियो भी डाला है ताकि आप वहां से पढ़े और यहाँ पे लाइव क्लास में रिवीजन करें, तो उसका फायदा उठाइए। पढ़ने का हर एक रास्ता आपके पास है, क्योंकि आप अगर इतना दिन तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पढ़ा ही रहे होंगे। तो वहां पे जो आप सिखाते हैं बच्चों को उसको अपने आप में ढालना है कि हम किस हिसाब से करें कि मेरा रिजल्ट हो जाए। ठीक है, चलिए देखिए अभी सवाल को देखिए ध्यान से, तो ये डायरेक्ट हो गया। अब हम ऐसा कोई भी सवाल अगर आ जाए ना, अगर पॉजिटिव से पॉजिटिव जा रहा है ना, देखो अगर पॉजिटिव से पॉजिटिव जा रहा है ना, अगर ऐसा कोई भी सवाल आ जाए ना, मान लो हमने लिख दिया दो से छह, एक्स की वैल्यू दो से छह है, और आपसे पूछ दे बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, तो ऐसे केस में क्या हो रहा होगा, एक्स स्क्वायर का मान अगर हमें पूछ रहा है तो एक्स स्क्वायर का मान आप डायरेक्ट क्या निकाल सकते हो कि सर एक्स स्क्वायर का मान जो हो जाएगा वह चार से क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। और यही सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। ग्राफ और आप बनाने का कोई मतलब नहीं बनता। ठीक है, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर नेगेटिव से नेगेटिव जाए तो क्या होगा? अगर x की वैल्यू नेगेटिव से नेगेटिव जाए, आइए करते हैं, आइए करते हैं नेगेटिव से नेगेटिव। चलिए देखिए नेगेटिव से नेगेटिव में आते हैं। अगर x की वैल्यू माइनस थ्री से माइनस टू हो जाए, नेगेटिव टू नेगेटिव हो अगर x की वैल्यू, और आपसे बोले कि बताओ एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, ग्राफ से पहले सीखेंगे उसके बाद अपने आप करेंगे चीजों को। तो यहां से हमें यह बात पता चल रहा है कि इसका जो ग्राफ है वही ओपनिंग अप पैराबोला है, कुछ यूं है।
ओपनिंग अप पैराबोला है, ध्यान देना। चलिए देखिए, अब अगर हम इस सवाल को करते हैं तो अगर हम x के जगह पे माइनस थ्री लेते हैं तो माइनस थ्री इधर कहीं होगा, माइनस थ्री की वैल्यू यहां कहीं होगा मान लो, और y बराबर एक्स स्क्वायर है तो x के जगह पे अगर आप माइनस थ्री रखोगे तो माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो क्या होगा, नाइन यहां आएगा। और अगर आप x के जगह पे माइनस टू लोगे तो माइनस टू यहां कहीं होगा, माइनस टू अगर आप लेते हो तो माइनस टू यहां कहीं होगा, और माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर यहां आएगा। मतलब कि माइनस थ्री से माइनस टू अगर हम देखें तो ग्राफ के हम किस हिस्से की बात कर रहे हैं, ग्राफ के हम इस हिस्से की बात, इस हिस्से की बात कर रहे हैं। अब इस हिस्से में अगर आप एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू की बात करोगे तो इसका मिनिमम वैल्यू क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, फोर आ रहा है ना y की मिनिमम वैल्यू। और इसकी अगर आप मैक्सिमम वैल्यू की बात करोगे तो मैक्सिमम वैल्यू इसका नाइन आ रहा है। तो ये फोर और नाइन, देखो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे देखो हुआ क्या, प्लीज ध्यान देना हम क्या समझाना चाह रहे हैं। राज का बात, राज का बात हम ये समझाना चाह रहे हैं कि जब एक तो ग्राफ तो है ही, आपका ग्राफ है, हर जगह ग्राफ बनाना टाइम खराब करने जैसा है। कुछ कुछ चीजों को आपको ध्यान रखना है जिसको हम राज की बात बोल देते हैं कि राज की बात ये है, ठीक है। आखिर ये राज की बात नहीं होती है, वो कॉन्सेप्ट से ही आया हुआ हिस्सा होता है, ठीक है। बताने के पीछे एक ही उद्देश्य होता है कि आप उसको ध्यान में रखें, राज की बात वही है, ठीक है। अब यहाँ पे समझो, जैसे अगर हम इस सवाल को करते हैं भाई, फिर भाई तो इस सवाल को आप कैसे करोगे, जैसे एक्स स्क्वायर की बा, बात करें, हमें इसका एक्स स्क्वायर चाहिए तो क्या होगा ना, ये पलट जाता है। देखो इसका स्क्वायर करके इधर आ जाएगा और इसका स्क्वायर करके ये चीज इधर आ जाएगा। देखो माइनस टू का स्क्वायर चार और माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, देखो वही चीज हो रहा है, पलट जा रहा है। क्या हो जा रहा है, पलट जा रहा है। कब, जब नेगेटिव टू नेगेटिव जा रहा हो एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू जब नेगेटिव टू नेगेटिव जा रहा है, ये चीज क्या हो जा रहा है, पलट जा रहा है। ऑनलाइन में बात आ रहा है समझ में। चलिए जैसे और सवाल हम लेते हैं, ग्राफ ना बनाए, इसको लिखो जल्दी से पहले। Y की वैल्यू y एक्स स्क्वायर के बराबर।
चलिए देखिए कहानी को समझते हैं। जैसे अगर x की वैल्यू माइनस फोर से माइनस टू हो, मान लो माइनस फोर से माइनस टू हो, और हमें एक्स स्क्वायर का मान निकालना हो कि एक्स स्क्वायर क्या होगा, तो आप सीधा सीधा आप ग्राफ बनाने का जरूरत नहीं है, ये वाला इधर आ जाएगा, माइनस टू का स्क्वायर फोर इधर आ जाएगा, और माइनस फोर का स्क्वायर सोलह इधर आ जाएगा, और यही सवाल का क्या होगा आंसर। कोई भी सवाल आप देख सकते हो। जैसे मान लो हमारा क्वेश्चन है कि x की वैल्यू माइनस फाइव से, x की वैल्यू माइनस फाइव से माइनस टू है, हमें x स्क्वायर चाहिए तो क्या होगा, x स्क्वायर कहां से कहां तक होगा, इसका स्क्वायर इधर आ जाएगा यानी फोर, इसका स्क्वायर इधर चला जाएगा माइनस फाइव का स्क्वायर यानी पच्चीस, ये हमारा आंसर होगा। कोई भी अगर x की वैल्यू माइनस सिक्स से, मान लो माइनस सिक्स से माइनस फाइव है, तो ये एक्स स्क्वायर क्या होगा, ये माइनस फाइव का स्क्वायर पच्चीस इधर आ जाएगा और माइनस सिक्स का स्क्वायर छत्तीस इधर आ जाएगा। ठीक है, चलिए ठीक है, बस पलट जा रहा है। अब देखो यहां तक बात आ गया समझ में। आगे का कहानी है, अब कुछ सवाल हम लेते हैं, जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का कुछ सवाल लेते हैं, जैसे y बराबर साइन स्क्वायर x है हमारे पास है। चलिए आइए, हो गया। अब जैसे हम क्या करते हैं, एक सवाल लेते हैं आपके सामने कि क्वेश्चन हमारा है y बराबर साइन स्क्वायर x, हमसे बोल रहा है इस सवाल का रेंज क्या होगा, मतलब y की वैल्यू आपसे। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग सवाल कि y की वैल्यू क्या होगी, इस सवाल की रेंज क्या होगी हमें वो बताना है। आइए।
हमें इसका रेंज बताना है सर। Y बराबर साइन एक्स का ग्राफ आप जानते हो, इसका रेंज भी आप देख चुके थे कि माइनस वन से वन होता है साइन एक्स का। अब इसका रेंज क्या होगा हम इसको सीखते हैं। अगर हम साइन एक्स की बात करते हैं कि साइन एक्स का मान क्या होगा, तो जो साइन एक्स की वैल्यू होगी वह माइनस वन से वन होगी, पहला बात। अब अगर हम इस साइन एक्स को y की तरह ट्रीट करें, मतलब एक्स स्क्वायर की तरह ट्रीट करें, देखो ध्यान से, हम अगर इसका स्क्वायर कर रहे हैं, साइन एक्स का स्क्वायर ही ना है, तो ये x यानी ये y, y हमारा जो x की वैल्यू है वह नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है। और अभी हमने बताया कि जब नेगेटिव से पॉजिटिव जाए तो ये बात फिक्स है कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वह जीरो होगी, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, दोनों का स्क्वायर करने पे जो ज्यादा है। तो माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो भी वन आएगा और वन का स्क्वायर करोगे तो भी वन आएगा, तो इस सवाल का वन होगा। यानी जो साइन स्क्वायर एक्स है, यानी जो y की वैल्यू है साइन स्क्वायर एक्स, इसकी जो रेंज होगी वह जीरो से कहां होगी, वन होगी, और यही सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। आप बताओ, अगर आप उस सवाल को नहीं जानते तो ये सवाल कर पाते, नहीं कर पाते, ठीक है। चलिए, एक एक बात हम समझा चुके हैं कि अगर हम इसका स्क्वायर कर दें, अभी हमने देखा था ना फंक्शन ये x था, तो ये अगर हम स्क्वायर कर दें तो ये इसकी मिनिमम जीरो और दोनों का स्क्वायर करने पे जो ज्यादा है वही इसका मैक्सिमम होता है। क्लियर है? चलिए, जितेंद्र कुमार विश्वकर्मा, बहुत सुंदर, राम परवेश विश्वकर्मा जी, और भी लोगों को आंसर करना है, जो चीज हमने सिखाया उसको लगाना है। जो क्लास कौशल्या कुमारी, जो क्लास करंट में चल रहा है वह कंटेंट में, जो न्यू वाला कंटेंट है उसमें अपलोड हो रहा है क्लास। मिथुन दत्ता जी, हमने इसको x की तरह ट्रीट किया, वही तो हम फंक्शन में ही तो कर रहे थे ना। अगर x की वैल्यू माइनस वन से टू था तो यही ना, इसी का ना स्क्वायर कर रहे थे हम। हम इन इक्वेशन के साथ ऑपरेशन थोड़े कर रहे हैं। हम क्या बताए थे कि किसी भी इन इक्वेशन में किसी फंक्शन को हम ऑपरेट नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम वो काम नहीं कर रहे हैं ना, हम तो ये चीज लेके आ रहे हैं ग्राफ से, हम फंक्शन को ऑपरेट कहाँ कर रहे हैं।
कंटेंट में दो है, एक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपका चल रहा है जो न्यू वाला है, और एक आपका कैलकुलस चल रहा है। तो जो कैलकुलस वाला हिस्सा उसमें ये सारा वीडियो अपलोड हो रहा है, ठीक है। अगर नहीं इधर हुआ है तो हम बात कर लेंगे नीचे, ठीक है। अब चलिए आ जाओ अगले सवाल पर हम आते हैं। अगला सवाल, जैसे नेक्स्ट एक सवाल है, इसको देख लीजिए। क्वेश्चन हमारा है y बराबर three sine x plus one बटा दो, हमें इसका रेंज बताना है, हमें इसका रेंज बताना है, हमें इसका रेंज बताना है। आइए सबसे पहले इसमें जो फंक्शन का इस्तेमाल हुआ वह क्या है, साइन एक्स है, ठीक है। इसका स्क्वायर हो रहा है, ठीक ना। अगर स्क्वायर नहीं हुआ तो फिर सवाल वही होगा जो पहले आप किए थे। इसका स्क्वायर हो रहा है टोटल का होल स्क्वायर, इस पूरे का होल स्क्वायर हो रहा है, इस पूरे का होल स्क्वायर हो रहा है। देखो इंटरेस्टिंग बात देखो यहाँ पे क्या है, जैसे इस पूरे का होल स्क्वायर हो रहा है तो इसमें क्या फंक्शन इस्तेमाल हुआ है, साइन एक्स। और आप जानते हो साइन एक्स की वैल्यू कहां से कहां तक होती है, माइनस वन से वन। अब इस साइन के साथ तीन मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम पहले इस तीन को मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, भाई कांस्टेंट वैल्यू हमको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जैसे तीन को मल्टीप्लाई की, मल्टीप्लाई बाय थ्री, हमने तीन को मल्टीप्लाई किया, ध्यान देना यहाँ पे। चलिए तो जैसे हम इसमें तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस का थ्री, ये थ्री साइन एक्स और ये हो जाएगा थ्री। अब क्या हो रहा है, प्लस वन ऐड हो रहा है, तो प्लस वन को ऐड करेंगे, तो जैसे हम इसमें प्लस वन ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का टू, ये three sine x plus one और हो जाएगा चार। क्लियर है? अब देखो, अब दो से भाग लग रहा है तो दो से भाग लगाओ, जैसे इसमें दो से भाग लगाओ हो जाएगा माइनस का वन, ये हो जाएगा थ्री साइन एक्स plus one by two और ये हो जाएगा दो, हो गया। अब आप ध्यान से देखो, अब आप ध्यान से देखो, अगर हम इसका स्क्वायर करें तो वही कहानी है, ये हमारा फंक्शन है y यानी सॉरी x, और हमारा जो फंक्शन है वह है एक्स स्क्वायर, y बराबर एक्स स्क्वायर, इसको एक्स स्क्वायर की तरह ट्रीट करो, y बराबर एक्स स्क्वायर। तो x की वैल्यू अगर माइनस वन से टू है, नेगेटिव से क्या है, पॉजिटिव की ओर जा रहा है, तो इसकी वैल्यू अगर हम इसको क्या मान लें, y मान लें, ये y है और इसका स्क्वायर कर ले, तो इसकी वैल्यू जो है आप बताओ, ये हमारा फंक्शन है y, इसका जो स्क्वायर है आप बताओ, x की वैल्यू अगर नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है तो इसकी मिनिमम वैल्यू तो जीरो होगी, मैक्सिमम क्या होगा, दोनों का स्क्वायर करने पे ज्यादा कौन आएगा, दो का स्क्वायर चार आएगा, तो यहां से यहां तक होगा, यही सवाल का आंसर होगा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, y की जो वैल्यू होगी y बिलोंग्स टू जीरो पे क्लोज इंटरवल और फोर पे क्लोज इंटरवल, ये सवाल का आंसर होगा। ऐसे भी सवाल का आंसर कर सकते हैं। ओके चलिए ठीक है, खूब सुंदर, सभी लोग आंसर किए हैं, बहुत अच्छा लगा, सबको आ रहा है, सबसे बन रहा है, यही सबसे बड़ा चीज है, सबसे बनना चाहिए, सबसे बनना चाहिए। कॉपी करिए, बड़े आगे। ये हम फंक्शन को ऑपरेट नहीं कर रहे हैं, हमने ग्राफिकली आपको ये चीज समझाया और वहां से हम राज का बात जो लाए ना वो चीज हम यहाँ रख रहे हैं। मिथुन दत्ता का शायद किनका सवाल था, उस चीज को हम यहाँ पे क्लियर करना चाह रहे हैं आपको। आप कंफ्यूज मत होइएगा यहाँ पे कि सर आपने तो फंक्शन को ऑपरेट कर दिया, फंक्शन को हम बिल्कुल ऑपरेट नहीं कर रहे हैं, हम राज की बात से इस सवाल को डायरेक्ट सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि आया कहां से, ग्राफ से आया हुआ है। तो ग्राफ को आपने देखा है।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन हमारा यूं है, क्वेश्चन है maximum value of one by root two into sine x minus cos x, ठीक है, ये इसकी हमें मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा है, कहां से कहां तक आए। देखो ये चीज भी आप बनाए हो, ओके पार्थ गोस्वामी जी। देखो देखो यहाँ पे ध्यान से, अब जैसे अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो हमने आपको एक कल कॉन्सेप्ट बताया था, वो कॉन्सेप्ट आया कहाँ से था ये भी समझाया था कि a sine x plus b cos x की जो वैल्यू है वो minus root under a square plus b square से कहां से कहां तक, plus root under a square plus b square तक होता है। ये चीज आया कहां से, इस चीज को भी हमने कल के क्लास में आप सबको समझाया समझाया था। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये वही चीज हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, अगर आप गौर से देखते हो तो, और गौर से देखना आपका काम है। ये दिख रहा आपको, दिख रहा बोलो हाँ या ना, दिख रहा। बस इसके साथ वन बाय रूट टू है तो कोई दिक्कत नहीं है। हम इसको पकड़ते हैं sine x minus cos x, और यहाँ पे ए और बी दोनों का कोएफिशिएंट को देखें तो ए बराबर हमारा वन है और बी बराबर हमारा माइनस वन है। तो इसकी जो वैल्यू है अगर हम देखें तो इसका रूट करोगे तो वन का स्क्वायर वन और माइनस वन का स्क्वायर वन, तो ये हो जाएगा root two minus root two, और इधर से देखोगे तो हो जाएगा रूट टू, वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर रूट टू। अब इसमें एक अधूरापन यह है कि यहाँ पे वन बाय रूट टू है तो वन बाय रूट टू से सब में मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर हम किसी भी इक्वेशन में किसी पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो इक्वेशन के साइन में कोई फर्क नहीं पड़ता, ये बात आप समझना। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ये रूट टू है और यहाँ पे वन बाय रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं पूरे में, यहाँ ये वही कहानी आ गया सर। कुछ प्राणी ऐसे होंगे कि इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके सवाल को करेंगे तो ऐसा करना गलत हो सकता है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखिए। किसी भी फंक्शन में हम बार बार जब हम फंक्शन पढ़ा रहे थे तो आपको ये बात बताए थे कि एक फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है और किसी भी फंक्शन में बिना सोचे समझे हम कोई काम नहीं कर सकते हैं। इन्हीं की वन बाय रूट टू को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर दिए तो किसी भी फंक्शन में हम बिना सोचे समझे कोई काम नहीं कर सकते, ये बात ध्यान रखना। बिना कंडीशन के हम कोई काम नहीं कर सकते, ये बात हम समझाए थे आपको। अब यहां से ये हो गया, हो गया minus one, one by root two को इधर लिख देते हैं, क्या दिक्कत है उससे, कोई दिक्कत वन, ठीक है। चलिए इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू वन होगी और मिनिमम वैल्यू माइनस वन होगी। ओके, मैक्सिमम पूछ रहा था तो वन हो जाएगा। वन बाय रूट टू पहले से था ना सवाल में, तो हमने ऑपरेट कर दिया वन बाय रूट टू। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है, रेंज बोले या मिनिमम वैल्यू बोले, बात सेम है। Minimum value of x minus a और x माइनस बी इज, या इसकी रेंज बता दो, कुछ भी पूछ सकता है।
देखो अच्छा सवाल है ये, मेरा सुझाव होगा इस टाइप के सवालों का आंसर अगर आप ध्यान में रखते हो तो अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे चेंज क्या कर सकता है, ए बी के जगह पे कुछ और डाल सकता है और कुछ नहीं कर सकता। यहाँ पे ए बी के जगह पे कुछ और डाल सकता है। देखो हमारा फंक्शन है वाई, वाई क्या है सर, ये है वाई हमारा है x माइनस ए और x माइनस बी। अगर हम इसको करते हैं तो y बराबर आ जाएगा x square minus a x, ठीक है, माइनस बी एक्स, सही है, minus minus plus a b, सही है। देखो x square minus a x minus b x, ठीक है, माइनस बी एक्स और minus minus plus a b, कोई दिक्कत नहीं। यहां से y बराबर हमने लिख दिया, इसमें से कॉमन ले लेते हैं माइनस एक्स, यहां आ जाएगा a प्लस बी, यहां हो गया प्लस ए बी, कोई दिक्कत, यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। देखो सही है, कोई दिक्कत, क्लियर है बात। अब आप यहां पे ध्यान से देखो, अब यहां के बाद आप क्या करोगे, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है, बताओ यहां के बाद आप क्या करोगे, यहां के बाद आप क्या करोगे, धराचार्य जी के शरण में जाना होगा आपको, बिना धराचार्य जी के शरण में जाए कुछ काम नहीं बनेगा। चलिए देखिए, बिना धराचार्य जी के शरण में जाए यहाँ कुछ काम नहीं बनने वाला है, और ये अच्छा सवाल है थोड़ा, तो हम इसको लिख सकते हैं, ये एक्स स्क्वायर है, ये माइनस एक्स है, ए प्लस बी है, प्लस का ए बी है, और ये जो y है उधर जाके माइनस वाई हो गया और बराबर हो गया। अब ये हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो, अगर आपको देखने आता है तो ये हमें दिख रहा है कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, a x square plus b x plus c का ये टर्म है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो यही है ना, a x square plus b x plus c बराबर अगर जीरो हो तो हम बता चुके हैं कि x बराबर होता है minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. ये होता है धराचार्य जी का नियम, और हमें हर हाल में इस सवाल को करने के लिए धराचार्य जी की तरफ जाना पड़ेगा। तो कभी-कभी हमारी मजबूरी हो जाती है कि सवाल में धराचार्य जी का नियम लगाना है, अगर आप नहीं लगाओगे तो फिर ये सवाल को नहीं कर पाओगे। क्लियर? आ जाओ भाई मेरे। अब हम यहां से क्या करते हैं, x का मान अगर हम निकालते हैं, जैसे आप पहले भी किए हो, तो b का वैल्यू यही है माइनस ये वाला, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस का a प्लस बी, कि माइनस ब्रैकेट में ए प्लस बी है, minus into A plus B, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus minus root under B square, B square यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा ना। माइनस का फोर ए सी, माइनस का फोर ए सी, ए हमारा ये है वन है, और सी हमारा क्या है बताओ तो, बताओ सी हमारा क्या है बताओ, सी हमारा ये है ए बी माइनस वाई है बाई टू ए, तो टू और ए के जगह पे आप वन ले लो। यहां तक लिखो जल्दी से। बारिश हो रहा है क्या? हाँ बारिश होने लगा, अचानक से मौसम बदल गया जी, क्या बात है। हाँ? चलिए, रांची में बारिश हो रही है, क्या आपके तरफ भी हो रही है तो बता सकते हो ऑनलाइन वाले, जहां जहां से आप हैं, और जोरदार बारिश हो रही है। नहीं सर, इसका मतलब रांची में ही बारिश हो रहा है। जमतारा नहीं सर, मौसम इधर भी बनाया है, इस इस सिंहभूम में नहीं हो रहा है, गिरिडीह में भी नहीं हो रहा है। चलिए सब जगह का खबर मिल गया हमें, हजारीबाग में भी नहीं हो रहा है। यही तो ऑनलाइन है कि हर जगह का खबर आप क्लास ले रहे हैं, अचानक से कुछ हुआ तो वहां के बारे में पता चल जाता है। उड़ीसा में भी नहीं हो रहा है, उड़ीसा से भी लोग हैं क्या? उड़ीसा से भी लोग पढ़ रहे हैं। लोहरदगा में भी नहीं हो रहा है। चलिए समझ गए। वेस्ट बंगाल से भी लोग हैं, वेस्ट बंगाल में भी बारिश नहीं हो रहा है। चलिए इतना जगह से लोग पढ़ रहे हैं जी, उड़ीसा से भी हैं, वेस्ट बंगाल से भी हैं, बस आप मन से पढ़िए। देखो अब इस सवाल में हम क्या करते थे याद करो, हमें रूट के अंदर की चीजों को पॉजिटिव बनाना है, ये बताए थे हम आपको। तो हम रूट के अंदर की चीजों को पॉजिटिव बनाते हैं भाई, बनाओगे कैसे देखो, आ जाओ थोड़ा सा आ जाए, यहां तक लिख लिए सब। तो हम रूट के अंदर की चीजों को पॉजिटिव बनाते हैं, चलिए आ जाए भाई। तो यहां से a प्लस बी का whole square minus four A B minus Y, इसे हमें greater than equal to zero करना है क्योंकि ये रूट के अंदर है और ये ऊपर में है, तो रूट के अंदर की चीजों को हमें पॉजिटिव बनाना है। खूब सुंदर। अब देखो अगर आप यहां से ध्यान से देखोगे तो ये हमारा है, थोड़ा ब्रैकेट ओपन कर दे, अच्छा सवाल है, थोड़ा टाइम टेकिंग है, कोई दिक्कत नहीं, एक बार अगर बना लोगे तो सवाल डायरेक्ट पूछा जा सकता है आपके पेपर में, अच्छा सवाल है ये। तो यहां से हो जाएगा माइनस फोर ए बी और minus minus plus four y greater than equal to zero. अब यहां से देखो A square plus B square और प्लस का टू ए बी और प्लस का टू ए बी में से माइनस का चार ए बी घटाओगे तो माइनस का टू ए बी बचेगा। बोला जाए ऑनलाइन में। चलिए एक बोले सर साउथ का कोई नहीं है, हम आपको बता दें कि PGT का जो एग्जाम हुआ था उसमें साउथ के भी लोग पढ़ रहे थे, आंध्रा प्रदेश के स्टूडेंट पढ़ रहे थे क्लास में, ठीक है, ऑनलाइन। तो ऐसा नहीं है, कोई ना कोई हो सकता है रिकॉर्डेड वाले में हो, लाइव ना कर रहा हो, ठीक है। तो देखो तो ये हो गया A square plus B square plus का टू ए बी और प्लस के टू ए बी में से माइनस का चार ए बी घटाओगे तो माइनस का टू ए बी बचेगा, और जैसे माइनस का टू ए बी बचेगा तो हो जाएगा ए माइनस बी का whole square plus four y greater than equal to zero हो जाएगा। हमें इसकी रेंज पूछ रहा है या हमें इसका मिनिमम मान पूछ रहा है, कुछ भी पूछ रहा हो। देखो यहां से तो ये वाला उधर चला गया तो four y greater equal to minus का ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया क्लियर। तो y की जो वैल्यू आई माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर बाय फोर, तो ये इसका रेंज हो गया, y का वैल्यू हो गया, ठीक है। अब इसको आप इतना लिख लो जल्दी से, अब इसको थोड़ा अच्छा से लिख दो।
कि y जो होगा वह इससे बड़ा होगा, तो इससे बड़ा होगा तो y बिलोंग्स टू, आप लिख सकते हो इसको y belongs to minus a minus b के होल स्क्वायर से, इसका मिनिमम वैल्यू हो गया, तो कहां तक, इन्फिनाइट तक। यही सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। अच्छा सवाल है ये। यस यस, राम परवेश विश्वकर्मा, खूब सुंदर, अच्छा सवाल है। नीचे नहीं दिख रहा है ना, तो यही चीज लिखे हुए हैं, यही सेम चीज लिखे हुए हैं। ये पहले छोटा होता था, शायद छोटा नहीं हो पा रहा है, तो छोटा हम कर लेते थे। चलिए दिख जाएगा अब आपको, बहुत ऊपर कर दी। अच्छा सवाल है ऐसे ही। यस, मिनिमम वैल्यू ही तो है, ये वाला वैल्यू मिनिमम हो गया और इन्फिनाइट तक जा रहा है, तो यहां से यहां तक हुआ, तो मिनिमम तो यही हो गया ना, माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर बाय फोर, यही इसका मिनिमम। अगर हम रेंज निकाल दे तो उसका मिनिमम भी हमें मिल गया और मैक्सिमम भी मिल गया। मैक्सिमम हमारा, हमारा इन्फिनाइट हो जाएगा और मिनिमम हमारा ये हो जाएगा माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर बाय फोर। सालू कुमारी, आया बात समझ में? चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए। अगले सवाल पर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन।
बराबर zero. At least one, at least one value हमें निकालना है, एटलीस्ट वन वैल्यू ए बराबर वाट। ठीक है, अच्छा सवाल है ये भी, ये भी बेहतरीन सवाल है और थोड़ा टाइम टेकिंग सवाल है। अगर ये सब सवाल आता है ना तो डायरेक्ट आएगा, डायरेक्ट आएगा ये सब सवाल, एक बार ट्राई करें। चलिए देखिए क्वेश्चन को बनाए कोई, लाइट थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहा है। चलिए देखिए सवाल को हम कैसे करेंगे। सबसे पहला चीज, इस सबको साइन में बदल दो, हमें ए का मान चाहिए। अच्छा सवाल है ये, बेहतरीन सवाल है ये। तो सबसे पहले आप ए का मान निकालो, तो यहां से हम इसको हम बदल सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा को साइन में, बताओ कैसे लिख सकते हैं, आप जानते हो sine square theta plus cos square theta one होता है। तो हम यहां से कॉस स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं, बताओ क्या लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा को, one minus sine square theta.
One minus sine square theta. अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे इसके जगह पे, one minus sine square theta plus A square बराबर जीरो। क्लियर। अब आप यहाँ पे समझो, अब ये वाला चीज हमारा हो गया साइन फोर थीटा, ठीक है, थोड़ा इधर करके लिखते हैं ताकि जगह मिल जाए हमें, माइनस टू और minus minus plus two sine square theta, और ये हमारा हो गया प्लस का ए स्क्वायर बराबर जीरो। अब देखो इंटरेस्टिंग बात, अब यहाँ पे समझो इंटरेस्टिंग बात क्या होगा, कोई बनाए हैं, आइए देखते हैं। अब यहाँ से क्या करो आप, ये जो साइन स्क्वायर थीटा है ना मेरे दोस्त, इसको आप ले लो अल्फा, कोई दिक्कत बताओ प्लीज। इसको हमने क्या ले लिया, अल्फा ले लिया। अब जैसे साइन स्क्वायर थीटा को आप अल्फा लोगे, ये क्वाड्रेटिक में बदल जाएगा, देखो ध्यान से, ये हो गया अल्फा का स्क्वायर, साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, तो साइन का पावर फोर थीटा होगा, होगा साइन का पावर फोर थीटा होगा। अब यहाँ देखो, ये हो गया हमारा प्लस का टू अल्फा और यहाँ हो गया माइनस का टू प्लस का ए स्क्वायर बराबर जीरो, कोई दिक्कत नहीं। अब हम इसको लगाते हैं धराचार्य जी का नियम, तो अल्फा की वैल्यू आ जाएगी minus two plus minus root under B square, दो का स्क्वायर चार माइनस फोर ए सी, ए हमारा वन है और सी हमारा क्या है, सी हमारा minus A square minus two है, है ना, ए स्क्वायर माइनस टू ही ना होगा, बोलो कोई दिक्कत नहीं। Four A C minus four A C ये हो गया, अब बाई टू है तो टू और ए के जगह पे वन है। अब यहाँ पे देखो भाई मेरे इंटरेस्टिंग बात, यहाँ तक बात समझ में आ रहा होगा सबको, हाँ या ना बोलो, आ रहा है यहाँ तक बात समझ में? और ये सब सवाल ना डायरेक्ट सवाल पेपर में आएगा, थोड़ा बहुत भी चेंज नहीं करेगा ये सब सवाल में, ये सब एटलीस्ट वन वैल्यू यानी ए का मान हमसे पूछा जा रहा है। अब देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं, प्लीज ध्यान देना प्लीज। इसमें से फोर को बाहर निकालोगे तो बाहर टू आ जाएगा, जैसे रूट के अंदर अगर हम फोर को कॉमन लेते हैं तो बाहर टू आएगा ना, और दो से भाग दोगे तो ये हमारा अल्फा जो आ जाएगा, बताओ क्या आ जाएगा, अल्फा क्या आ जाएगा, दो से दोनों में भाग दोगे तो आ जाएगा माइनस का वन, यह आ जाएगा प्लस माइनस, प्लीज ध्यान दो, यह आ जाएगा प्लस माइनस, और इसमें से फोर को जब आप कॉमन लोगे ना मेरे भाई, जैसे ही आप फोर को कॉमन लोगे, प्लीज समझना एक एक बात को, जैसे ही आप फोर को कॉमन लोगे तो जैसे ही आप फोर को कॉमन लोगे फोर किसमें बदल जाएगा, टू में, और इससे आपका बाहर आएगा रूट के बाहर तो टू और टू से भाग लगाओगे तो ये वाला टू इससे खत्म हो जाएगा कि नहीं खत्म हो जाएगा, तो अंदर क्या बच जाएगा बताइए तो प्लीज, अंदर क्या बच जाएगा सर, अंदर बच जाएगा हमारा यहाँ पे वन माइनस, बोलो वन माइनस, ये वाला फोर बाहर आ गया टू में, तो one minus a square minus two बोला जाए, प्लीज बोला जाए इस बात को, क्लियर। अब यहाँ पे अब दो से भाग लगा के आपने दो को खत्म कर दिया, दो से भाग लगा के आपने दो को क्या किया, क्या किया, दो को आपने खत्म किया दो को, ठीक है, और ऐसे ही खत्म करना है। देखो अब यहाँ से आप क्या करोगे, तो यहाँ से आपका यह कहानी ये बदल गया कि अल्फा बराबर आ गया माइनस वन प्लस माइनस, बोला जाए माइनस माइनस प्लस टू हो गया, तो ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया थ्री माइनस ए स्क्वायर हो गया। तो अल्फा की वैल्यू ये आ गई। अब इंटरेस्टिंग बात क्या है समझो, अब इंटरेस्टिंग बात ये है कि अल्फा हमारा क्या है, साइन स्क्वायर थीटा है। अल्फा हमारा, यहां तक लिखो जल्दी से, यहां तक लिखो जल्दी से, यहां तक लिखो। ये सब सवाल का आंसर याद रखिएगा तो आपका समय बचेगा। जिंदगी में कुछ कुछ चीज ऐसा होता है जिसको याद रखना पड़ता है, अगर आप उसको भुला दिए तो बहुत तकलीफ होता है। कुछ कुछ चीज याद रखना बहुत जरूरी है। चलिए ध्यान दो, हो गया। अब यहां पे समझो, ये अल्फा है, अल्फा यानी ये, आप बताओ साइन थीटा की जो वैल्यू होती है वह माइनस वन से वन होती है, होती है नहीं होती है? तो साइन स्क्वायर का वैल्यू हमने क्या बताया अभी आपने ग्राफ से सीखा, नेगेटिव से टू पॉजिटिव जा रहा है तो जीरो से वन, जीरो से वन। इसका मतलब अल्फा ये हमारा है, ये जो अल्फा हमारा है जिसको आपने अल्फा माना, ये आ जाएगा जीरो से वन आएगा, बोलो अब आप हमें बताओ अल्फा क्या है सर? अल्फा हमारा ये है, मतलब कि ये जो जीरो से वन आएगा, अल्फा के जगह पे मान रखो minus one plus minus root under three minus a square, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू जो होगी वह यहां तक होगी। अब आप क्या चाहोगे, इन इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो अगर आप इन इक्वेशन को सॉल्व करना चाहते हो, इन इक्वेशन को सॉल्व करना चाहते हो, ध्यान देना प्लीज, तो आप पहले माइनस वन को हटाओगे। अब ये माइनस वन कैसे हटेगा, लिख लिए सब लोग, ये छोटा हो सकता है मुरली। माइनस वन को कैसे हटाओगे बताओ, माइनस वन को कैसे हटाओगे? खूब सुंदर, ऐसे ही छोटा हो जाए भाई, छोटा करने आपको आना चाहिए। देखिए हो गया छोटा। देखिए अब यहां से आप किस सवाल को कैसे करते हैं, देखिए अब यहां से ये आ गया। अब हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। इन इक्वेशन को सॉल्व कैसे करेंगे, तो हम यहाँ पे प्लस वन ऐड करेंगे। जैसे आप प्लस वन ऐड करोगे ये वन हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, थ्री माइनस ए स्क्वायर, और ये आ गया टू। क्लियर? अब देखिए, अब देखिए प्लीज, देखिए अब, अब हमें यहां पे प्लस लेना है कि माइनस लेना है, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है। यहां पे दो चीजें आई, यहां पे दो चीजें आई, प्लीज समझना। यहां पे जो चीजें हमारे पास आई वह दो आई, और वो दो चीजें क्या आई प्लीज समझते हैं इस बात को। पहला चीज आया कि root under three minus a square की जो वैल्यू है प्लस इतना से इतना के बीच है। एक चीज हमारे पास आया कि इसकी जो वैल्यू है वह माइनस इतना से थ्री माइनस ए स्क्वायर के बीच है। ठीक है, एक बात हमारे पास ये बना। प्लीज एक एक बात को समझिएगा यहाँ पे भाई, कहा किसका कॉल आ रहा है। देखो अब यहां से हम क्या करेंगे कि आप बताओ रूट के, रूट का वैल्यू हमेशा, ये रूट के अंदर का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आता है। तो आप बताओ ये अगर यहाँ पे माइनस होगा तो ये वैल्यू तो पॉजिटिव आना है, तो पॉजिटिव इंटू नेगेटिव नेगेटिव होगा। क्या नेगेटिव वैल्यू कभी भी वन और दो के बीच आ सकता है? आ सकता है बताओ, इतना तो समझदार सब हो कि रूट के, रूट के अंदर की जो वैल्यू आती है वो ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू आती है, क्योंकि नेगेटिव चीजों का इज्जत केवल और केवल एक ही जगह पे वह है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, इसके अलावा कहीं भी नेगेटिव चीजों का इज्जत नहीं मैथ में, पूरे मैथ में।
तो इसको जब आप निकालोगे इसका मान, तो ये चीज नेगेटिव, नेगेटिव तो आएगा नहीं, आएगा पॉजिटिव। रूट के अंदर का जो वैल्यू आता है वो कभी भी, जैसे अगर हम बोले रूट फोर का मान क्या होगा, तो ये कभी भी प्लस माइनस टू आप मत करना, ये ऑलवेज रूट फोर का वैल्यू प्लस टू होता है, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। एक बात हम समझाए थे, क्या समझाए थे कि अगर एक्स स्क्वायर बराबर अगर फोर हो तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वह प्लस माइनस रूट फोर आएगी, मतलब यहां से इसकी वैल्यू प्लस माइनस टू सही है, लेकिन अगर केवल हमें रूट फोर की वैल्यू पूछे तो केवल और केवल प्लस टू होगा। ये सब बात हम आपको समझा चुके हैं पहले ही क्लास में, ये सब बेसिक चीजों में हमने आपको समझाया है, तो इस बात को आप समझें, ठीक है। आप देखो आ जाओ, तो यहां से आप क्या समझें कि इसकी वैल्यू पॉजिटिव होगी और पॉजिटिव इंटू नेगेटिव नेगेटिव, अब नेगेटिव वैल्यू कभी भी एक और दो के बीच नहीं हो सकता, सॉरी नेगेटिव वैल्यू कभी भी एक और दो के बीच नहीं हो सकता। तो यहां से आप क्या समझे, यहां से आप ये समझे कि ये वाला तो गया, इसको हम लेके काम नहीं कर सकते, काम हम इसी को लेके कर सकते हैं, काम हम इसी को लेके कर सकते हैं। यहां से एक बात आपको समझ आया, आया कि नहीं आया बताइए। यहां से एक बात आपको ये समझ आया। अब आप यहां से सॉल्व करो इसको, रूट को हटाना है तो स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री माइनस ए स्क्वायर वन से लेके टू तक, ठीक है। यहां तक बात क्लियर है, देखो ध्यान से, यहां तक बात क्लियर है। अब आप हमें बताइए, अब हमें इस थ्री को हटाना है, हमें ए का मान चाहिए, तो थ्री को अगर हम हटाना चाहते हैं, सॉरी ये फोर हो जाएगा ना, ये फोर हो जाएगा, ठीक है, वन का स्क्वायर और दो का स्क्वायर फोर हो जाएगा। अब यहाँ से हम इस थ्री को हटाना चाहते हैं, थ्री को हम कैसे हटाएंगे, तो प्लस थ्री ऐड कर देते हैं, माइनस थ्री घटा देते हैं, तो माइनस थ्री घटाओगे तो क्या हो जाएगा, माइनस टू, ये हो जाएगा माइनस ए स्क्वायर, और ये हमारा हो जाएगा क्या, ये हमारा हो जाएगा, इसमें से माइनस थ्री को घटाएं तो ये हो जाएगा वन, तो माइनस ए स्क्वायर। अब ये चीज हमें माइनस में नहीं चाहिए, तो जैसे ही हम माइनस को हटाओगे तो इक्वेशन का साइन बदल जाएगा, तो माइनस को हटाने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई करोगे दोनों में, मल्टीप्लाई बाय माइनस, थोड़ा जगह कम गया, इतना लिखो पहले जल्दी से, इतना लिखो जल्दी से पहले। तो हम इसको लेके चले, और एक बात हमें ये ध्यान रखना है कि रूट के अंदर की चीजों को पॉजिटिव करना है, ये भी ध्यान रखना है। इधर मिटा सकते हैं ना, इधर जगह बन जाएगा थोड़ा मेरे लिए।
जैसे आप माइनस से मल्टीप्लाई करोगे, इधर मिटाते हैं सर, लिख लियो ना, इधर मिटाते हैं। जैसे आप माइनस से मल्टीप्लाई करोगे इनइक्वेशन का साइन चेंज हो जाएगा। देखिए जैसे आप माइनस से मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ये हो जाएगा, सॉरी माइनस से मल्टीप्लाई करने पे ये वाला साइन भी बदलेगा ना, ये हो जाएगा प्लस टू, ये हो जाएगा ए स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। और इनइक्वेशन का साइन क्या हो जाएगा चेंज, मतलब ये इनइक्वेशन इधर आ जाएगा। बोलो यहां तक किसी को कोई तकलीफ? अब आपको ये बात पता है, क्या पता है देखो कि माइनस वन ए स्क्वायर का वैल्यू जो होगा वह माइनस वन से बड़ा तो होगा ही होगा, ये बात कंफर्म है। ए स्क्वायर का जो वैल्यू होगा वह माइनस वन से बड़ा होगा ही होगा, ये बात आप जानते हो, ठीक है। यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। तो हमें जो लेके चलना है ये तो ठीक है कि ए स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन से बड़ा होगा, हमें जो लेके चलना है वह इसको लेके चलना है कि ए स्क्वायर जो है वह less than equal to two है, ठीक है। अब देखो कैसे लेके चलोगे आप, बताओ आप इसको ऐसे लिख सकते हो, ये तो बात सही है बिल्कुल। ए स्क्वायर जो होगा A square minus two, online comment दिखाई दी मुरली, यहां से देखो आप, यस हम आपको क्या बताएं कि कुछ कुछ सवालों का आंसर आपको ध्यान में रखना है, हम आपको बनाने का तरीका बता दे रहे हैं। तो यहां से A square minus two less than equal to two हो गया, सॉरी जीरो हो गया। अब इसको आप बदल दोगे, इसको आप लिख सकते हो A square minus root two का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां से इसका मान आ गया, एक आ गया ए प्लस रूट टू और एक आ गया ए माइनस रूट टू आ गया, less than equal to zero, clear. अब हम यहां के बाद इसको करेंगे सॉल्व, एक तो ये वैल्यू आ गया और एक वैल्यू ये आ गया, दोनों का हम इंटरसेक्शन लेंगे। देखो एक वैल्यू तो ये हमें मिल गया, ये तो बिल्कुल सही है, ए स्क्वायर की जो वैल्यू है वो माइनस वन से बड़ा है, और ये वाला देखो तब हम इसको, ये बात तो बिल्कुल सही है, हम इसको लेके चलेंगे कि ए स्क्वायर जो है वह लेस देन टू है, तो यहां से हमने ये चीज लिया। अब हम क्या करते हैं कि एक रूट वाला लेके चलते हैं, रूट वाला ये रूट के अंदर की चीजों को हमें पॉजिटिव करना है, तो थ्री माइनस ए स्क्वायर की वैल्यू जो होगी वह greater than equal to zero होगी। बोलो ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होगी, जीरो होगी। अब यहां से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहां से आ जाएगा माइनस ए स्क्वायर बराबर greater than equal to minus three, ठीक है, सही है ना, माइनस थ्री। तो यहाँ से ए स्क्वायर की जो वैल्यू आई वह क्या आई, greater than equal to three आई, बोलो माइनस माइनस प्लस हो गया। तो यहाँ से ए स्क्वायर का दो मान निकल गया हमारे पास, एक ये, अब हम दोनों का लेंगे इंटरसेक्शन, आ जाओ ले लो। ऐसे हमें ए का मान चाहिए, ए स्क्वायर का नहीं चाहिए, बात ध्यान रखिएगा। अब हम इंटरसेक्शन लेते हैं स्क्वायर, लो एक value plus root two minus root two, तो यहाँ कहीं होगा माइनस रूट टू और प्लस रूट टू, और थ्री किधर होगा बताओ, प्लस थ्री किधर होगा, इधर होगा कहीं, तो थ्री से ज्यादा ए स्क्वायर की वैल्यू थ्री से ज्यादा, तो थ्री से ज्यादा मतलब यहाँ ये थ्री है हमारा और थ्री पे लगेगा डॉट। तो बताओ थ्री से ज्यादा, थ्री से ज्यादा है ना, देखो यहाँ पे आंसर में आपका ए स्क्वायर की वैल्यू जो है वह थ्री से ज्यादा है, ठीक है। माइनस, ये माइनस माइनस, भाई माइनस हटा कैसे, माइनस से मल्टीप्लाई की तब ना हटा माइनस, तो इन इक्वेशन का साइन बदलेगा ना, यहाँ वापस गलती मत करिएगा, ये ये वाला इन इक्वेशन का साइन बदलेगा ना, क्योंकि ये माइनस से मल्टीप्लाई किए तभी तो माइनस हटा है। तो माइनस हटाने के लिए आपने दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई किया, तो जैसे हम कोई नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन का साइन चेंज होगा, तो ये हो जाएगा थ्री, ए स्क्वायर की वैल्यू थ्री से कम होगी तो थ्री से कम इधर जाएगा, सही है। और ये वाला आया, एक वैल्यू आया, एक ए स्क्वायर की वैल्यू यहां से क्या आया, एक वैल्यू आया रूट टू, दूसरा आया माइनस रूट टू, तो इन दोनों के बीच, ठीक है, पहले पहले अलग अलग निकाल लो भाई, हम एक ही साथ करने का कोशिश कर रहे हैं, पहले अलग अलग निकाल लीजिए, ठीक ना। हम इसको मिटाते हैं, हम इसको मिटाते हैं पूरे को, हो गया है, पूरे को मिटाते हैं, पहले हम इसका निकाल लेते हैं, फिर दोनों का हम इंटरसेक्शन लेंगे, फिर हम दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे। आइए आइए, ये तो निकल गया, पहले इसका निकाल लो, वेवी कर्व मेथड से पहले इसका निकालो, हम एक ही साथ करने की कोशिश कर रहे हैं, कोई बात नहीं, आराम आराम से करते हैं। चलिए, ये हो गया माइनस रूट टू और ये हो गया प्लस रूट टू, कोई दिक्कत नहीं। अब ये दोनों को मिलाएंगे, दोनों में होगा डॉट, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। तो यहां से हमारे पास जो वैल्यू आया, क्या आया देखो, यहां से जो वैल्यू आया वह क्या आया, less than equal to negative वाला लेंगे तो यहां से जो वैल्यू आ जाएगा वह क्या आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगा माइनस रूट टू से रूट टू। चलिए यहां तक लिखिए जल्दी से, वेवी कर्व मेथड से सॉल्व किए हम इसको।
हमें ए का वैल्यू चाहिए, तो ये ए का मान आया, ए बिलोंग्स टू, और एक यहां से ए का मान निकाल लो यहां से। तो एक्चुअल में ना सवाल का आंसर यही होगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा यहाँ पे गलती किए हैं, देखिए थोड़ा सा क्या गलती हुआ हमसे यहाँ पे दिखाते हैं हम आपको। देखो थोड़ा सा गलती ये हुआ है कि ए स्क्वायर का मान एक यहां से ये निकला और ए स्क्वायर का मान यहां से ये निकला। इन दोनों का पहले आप इंटरसेक्शन लोगे तब ये सवाल थोड़ा सा बेहतरीन होता। ऐसे तो आंसर हम निकाल दिए, ये आंसर होगा। इस सवाल को करने का जो सही रास्ता है, ठीक है, ये आंसर होगा सवाल का। ए का मान हमसे पूछ रहा था, ये हमने निकाल दिया। एटलीस्ट वन वैल्यू चाहिए तो ए का एटलीस्ट वन वैल्यू ये होगा। अब देखो इस सवाल को हम इस तरह से सही तरीका से कर सकते थे। देखो कैसे, यहां से ए स्क्वायर का दो वैल्यू आया, पहले हम इन दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे, इन दोनों का हम इंटरसेक्शन लेंगे। तो जैसे आप इन दोनों का इंटरसेक्शन लोगे, ए स्क्वायर एक यहां से ये निकला, ए स्क्वायर के वैल्यू एक यहां से ये निकला। तो अगर हम यहां पे दोनों का इंटरसेक्शन लेते हैं, देखो यहां पे समझो ऐसे आंसर आ चुका है। देखो तो ए स्क्वायर की जो वैल्यू यहां से अगर हम लें तो यहां से ये आया, जो ए स्क्वायर की वैल्यू होगी इसको थोड़ा सजा के लिखें तो माइनस वन से टू तक होगी, तो माइनस वन यहां कहीं होगा और टू यहां कहीं होगा, तो यहां तक होगा तो इन दोनों पे लगेगा डॉट, इन दोनों पे हमने डॉट लगा दिया, यहां तक होगा। उसके बाद ये बता रहा है कि जो ए स्क्वायर की वैल्यू है वह क्या बता रहा है, वह तीन से क्या है, छोटा है। तो तीन से छोटा है तो तीन यहां कहीं पे होगा, और इससे छोटा लोगे, डॉट लग रहा है क्योंकि इक्वल टू है, तो इधर जाएगा। फिर हम बताए थे कि हम इन दोनों का इंटरसेक्शन लेते हैं, क्योंकि ये दो यहां से बन गया, ए स्क्वायर यहां से यहां तक बोल रहा है, ए स्क्वायर यहां से यहां तक बन रहा है। ये वाला चीज कहां से आया, तो रूट वाला लेने पे आया ये चीज। अगर हम इन दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में कॉमन वाला जो पार्ट आ रहा है वह ये आ रहा है, ये वाला कॉमन वाला पार्ट आ रहा है। तो यहां से हमें पता चला कि जो ए स्क्वायर की वैल्यू है वह कहां से कहां तक है, माइनस वन से टू तक है। अब आपको ये बात पता है कि जो ए स्क्वायर की वैल्यू होती है वह माइनस वन से तो बड़ा होगी ही होगी, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। अब यहाँ से हम इसको लेके चलेंगे, इसको यही चीज हम लेके डायरेक्ट चल दिए थे, तो जो ए स्क्वायर की जो वैल्यू है वह less than equal to two है। तो अगर हम इस ए स्क्वायर को इधर लेके आ गए टू को, तो a square minus two less than equal to zero हो गया। अब अगर हम यहाँ पे इसको लिखें तो क्या हम इसको लिख सकते हैं a minus root two a square into root two का square less than equal to zero. अब यहाँ से बताओ हम इसको a square minus b square में तोड़ेंगे तो ए प्लस रूट टू और ये आ गया ए माइनस रूट टू। ये अच्छा सवाल है ऐसे ये। अब अगर इसमें वेवी कर्व मेथड लगाएँ तो यहाँ पे हमारा आ गया माइनस रूट टू, इसको जीरो के बराबर करोगे, और यहाँ पे आ गया प्लस रूट टू, और इन दोनों पे डॉट होगा क्योंकि दोनों में इक्वल टू लगा हुआ न्यूमरेटर का चीज है। इसको ऐसे मिलाएँगे प्लस माइनस प्लस। अब बताओ ए का मान क्या आ गया, less than equal to positive वाला, तो ए बिलोंग्स टू आ गया माइनस रूट टू से टू, और यही चीज हमारा आंसर वहाँ भी आया था। ठीक है, तो ये सवाल का आंसर होगा। दिखाइए, यस, अलग अलग करके हम लाएँगे। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्लियर। अच्छा सवाल है ये। देखो सबसे पहले हमने क्या किया, इसको हमने सबसे पहले यहाँ से जो ए स्क्वायर का मान आया, देखो हम यहीं से डायरेक्ट कर लिए थे, तो पहले हम ए स्क्वायर इसका और इससे ए स्क्वायर का एक वैल्यू ये आया, एक स्क्वायर का वैल्यू एक ये आया, इन दोनों का हमने इंटरसेक्शन लेके ए स्क्वायर का मान ये लाया। तो ये बात तो बिल्कुल सही है, ये बात तो आप बिल्कुल सही, उस समय डायरेक्ट कर दिए थे, कोई दिक्कत नहीं, डायरेक्ट हम कर सकते हैं। A square less than equal to two है, यहाँ से हमने पकड़ा, less than equal to zero का मतलब हो गया हमें नेगेटिव वाला पार्ट चाहिए, तो ये हो गया। तो ए का जो वैल्यू होगा वो माइनस रूट टू से रूट टू होगा। देखो आप इस आंसर को ऐसे भी लिख सकते हो, हो सकता है आपको ये आंसर ना दे और आंसर क्या दे दे कि mod a less than equal to root two, ये आंसर दे दे आपको, आपके ऑप्शन में ये आंसर हो सकता है। ठीक है, ऐसे भी आंसर दे सकता है। क्यों? क्योंकि आपको हम बता चुके हैं कि अगर mod x less than equal to k हो तो x बराबर क्या होता है, x बराबर माइनस के से के होता है। ऐसा भी आंसर आपको कर सकता है, वही चीज हम यहाँ पे किए। है बात समझ में? पढ़ाए थे मॉडुलस फंक्शन में, पढ़े थे ना मॉडुलस फंक्शन, तो वहाँ पे हम ये बात आपको समझाए थे।
क्या यहाँ वहां पे हमने ये बात आपको समझाया था। ऐसे ये बढ़िया सवाल है ये वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। हो गया था मुरली, कमेंट दिखाइए मुरली। हो गया सबका? कोई डाउट? इस टाइप के सवालों का आंसर याद रखिएगा तो बहुत समय बचेगा आपका। चलिए देखिए, अब जैसे हमारे पास सवाल है, अब कुछ इस टाइप का क्वेश्चन को देखते हैं। इसके पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं। x की वैल्यू माइनस वन से मान लो टू तक, और आपसे वन बाय एक्स का मान पूछ रहा है कि क्या होगा। ठीक है, कि वन बाय एक्स का मान क्या होगा अगर आपसे पूछा जा रहा है, मान लो ये सवाल। चलिए देखिए, देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है। अब कुछ प्राणी ऐसे हैं कि क्या करते हैं, अगर हमें वन बाय एक्स पूछ रहा है तो इसी को इसी के साथ खेल देते हैं कि सर अच्छा वन बाय एक्स पूछ रहा है सर, तो हम इसी का रेसिप्रोकल कर देते हैं। माइनस वन का रेसिप्रोकल माइनस वन हो जाएगा और इसका रेसिप्रोकल वन बाय टू हो जाएगा। अगर ऐसा करना पाप है, पाप, ऐसा आप कभी नहीं कर सकते हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत कर रहे हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो ये चीज बिल्कुल क्या कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। पिछला सवाल अगर किन्हीं को दिक्कत हुआ है तो वापस से उसको देखिएगा, समझ में आ जाएगा। वो थोड़ा स्टैंडर्ड सवाल था, उसको हमने करा दिया। आंसर अगर याद रख पाते हैं तो डायरेक्ट उस सवाल को आप याद रख लीजिएगा, नहीं तो फिर आपको हम एक एक चीज को समझाएं, कोई भी चीज हम डायरेक्ट नहीं बताएं, तो इस बात को आप समझिएगा। अब जैसे ये सवाल में आप ऐसा गलती बिल्कुल नहीं कर सकते। अब ये कहानी क्या है आइए सिखाते हैं। आगे जब आप पढ़ोगे ना कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो वहां पे हम आपको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का एक कॉन्सेप्ट देंगे। देखो पूरा कोऑर्डिनेट का चीज कैलकुलस में इस्तेमाल होता है, ये बात हमेशा ध्यान रखिए। अब जैसे वन बाय एक्स का मतलब y बराबर वन बाय एक्स, तो यहां से अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो क्या हम इसको x इंटू वाई बराबर वन लिख सकते हैं? बोलो आप बताओ, ये दो चीजें वन यानी पॉजिटिव कब होगा? इसको ऐसे समझो, x इंटू वाई बराबर सी स्क्वायर, मतलब ये वन का मतलब ये पॉजिटिव वैल्यू। तो ये दो चीजें पॉजिटिव कब होगा? या तो ये दोनों पॉजिटिव हो या तो ये दोनों नेगेटिव हो, तब ये negative into negative positive, positive into positive positive हो।
तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि ये दो चीजें कब पॉजिटिव होगा, तो या तो दोनों पॉजिटिव होगा या तो दोनों नेगेटिव होगा। अब थोड़ा सा अगर हम यहाँ पे दिमाग लगाएँ, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, उसके बाद हम सवाल पे लौटेंगे सर। थोड़ा सा कहानी को समझना बहुत इंपॉर्टेंट। ये हमारा होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट में ये भी पॉजिटिव और ऊपर भी पॉजिटिव, तो फर्स्ट में ये होता है पॉजिटिव पॉजिटिव, बोलो होता है। ये होता है हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट, ये हमारा होता है सेकेंड क्वाड्रेंट। अगर हम सेकेंड क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो सेकेंड क्वाड्रेंट में आप बताओ ये वाला इधर हमारा होता है नेगेटिव और ऊपर हमारा होता है पॉजिटिव, तो ये हो गया नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। ये हमारा क्या बन गया, नेगेटिव पॉजिटिव। अब यहां देखो ये हमारा होता है थर्ड क्वाड्रेंट, और अगर हम थर्ड क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो थर्ड में ये हो गया नेगेटिव, नीचे हो गया नेगेटिव, तो ये हो गया नेगेटिव नेगेटिव। और ये हमारा होता है फोर्थ क्वाड्रेंट, और अगर हम फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो x हमारा पॉजिटिव, y हमारा नेगेटिव, ये हो गया पॉजिटिव नेगेटिव। तो x इंटू वाई बराबर वन यानी x इंटू वाई बराबर सी स्क्वायर कब होगा, जब दोनों पॉजिटिव होगा, दोनों पॉजिटिव फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, मतलब कि इसका जो ग्राफ बनेगा ना x इंटू वाई बराबर सी स्क्वायर का, एक तो ग्राफ हमारा यहां बनेगा, ध्यान देना जो हम समझाना चाह रहे हैं, और दोनों नेगेटिव यहां पे होता है तो एक ग्राफ हमारा यहां बनेगा, मतलब इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा। प्लीज समझना इस बात को, इसको मिटा के वापस से बनाते हैं। देखो फर्स्ट में और थर्ड में बन रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट में बन रहा है, ध्यान देना, मतलब इसका जो ग्राफ बनेगा वह कुछ यूँ बनेगा सर, ऐसे और ऐसे, क्लियर है, ऐसे ग्राफ बनेगा इसका। अब देखो, अब प्लीज समझो यहां पे दूसरा, अगर हम x इंटू वाई बराबर, ये भी समझ लो थोड़ा, माइनस सी स्क्वायर की बात करते हैं तो ये नेगेटिव होना है, सी स्क्वायर पॉजिटिव है लेकिन नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये नेगेटिव ही आना है। तो नेगेटिव कैसे आएगा, नेगेटिव कैसे आएगा, तो नेगेटिव कैसे आएगा, एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव, पहला नेगेटिव दूसरा पॉजिटिव, तो प्लस माइनस और माइनस प्लस है, तो प्लस माइनस और माइनस प्लस कहाँ होगा, यहां होगा माइनस और यहां होगा प्लस, तो एक तो हमारा ये बन जाएगा, दूसरा ग्राफ ऐसे बनेगा, इसका ये ग्राफ बन गया इसका, और ये ग्राफ देखो ऐसे बनेगा, नेगेटिव पॉजिटिव, तो नेगेटिव पॉजिटिव ये हो गया।
Positive negative, positive negative, positive negative, एक ये हो गया। ये हमारा है x इंटू वाई बराबर माइनस सी स्क्वायर का ग्राफ। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। जब आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ोगे तो ये सब चीज काफी डिटेल में आपको बताया जाएगा। इसको पढ़ते हैं, बोलते हैं हम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, बोला रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। क्लियर? अब हम ये जो सवाल आपके सामने, इसको हम इसी से करने वाले हैं, ठीक है। लिखो इसको जल्दी से, देखो हो गया। आ जाओ भाई मेरे, अब सवाल पे हम आते हैं। सवालों की दुनिया में अब आपका स्वागत है। आइए अब आते हैं। हो गया। अब प्लीज समझिए, अब प्लीज समझें, यहाँ पे प्लीज बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा, एकदम दिमाग को शांत रखना है। देखिए ये सवाल थोड़ा सा टिपिकल था जो हमने पिछला सवाल कराया, ये सवाल, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि इस टाइप का सवाल आपके पेपर में आए, हो सकता है सवाल आसान दे, लेकिन अगर मान लो ये गलती से भी पूछ दिया तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। इस तरह से इन सवालों को हम करते हैं। यहाँ पे हम एक एक कॉन्सेप्ट को समझाए हैं, अगर समझने में दिक्कत हो तो एक दो बार इस सवाल को देख लीजिएगा, आ जाएगा समझ में। अब आ जाओ यहाँ, अब हम इस सवाल पे आते हैं जो सवाल हमने यहाँ पे लिखा।
Y बराबर वन बाय एक्स है हमारा, ये फंक्शन हमारा है भाई, जिसे हम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोलते हैं सर। अब अगर हम x की वैल्यू माइनस वन लेते हैं तो x हमारा माइनस वन यहाँ कहीं होगा, तो मिटाते हैं सर, x हमारा माइनस वन यहाँ कहीं होगा, ले लो, x हमारा माइनस वन यहाँ कहीं होगा, मान लो यहाँ। जैसे आप x के जगह पे माइनस वन रखोगे, y बराबर वन बाय एक्स है ना, तो x के जगह पे जैसे माइनस वन रखोगे तो y की वैल्यू माइनस वन आएगी, तो y हमारा माइनस वन यहाँ कहीं होगा, सॉरी तो थोड़ा ऐसे बना देते हैं, यहाँ माइनस वन है, जगह ले लेके बना रहे। X के जगह पे अगर आप टू रखोगे तो टू यहाँ कहीं होगा, तो y की वैल्यू वन बाय टू होगी, तो y वन बाय टू, यहाँ टू रखे तो y वन बाय टू कहाँ आएगा, ऊपर कहीं आएगा, मान लो यहाँ कहीं आएगा वन बाय टू, सही है। तो x की वैल्यू माइनस वन से टू, x हमारा माइनस वन से टू देखोगे तो हमारा जो ग्राफ है वह ग्राफ के इस हिस्से की बात हो रही है और ग्राफ के इस हिस्से की बात हो रही है। देखो तो ध्यान से देखा जाए, प्लीज देखा जाए, x की वैल्यू माइनस वन से टू, तो माइनस वन से टू मतलब यहां y की x अगर माइनस वन से टू है मतलब ये वाला हिस्सा का बात हो रहा है, और ग्राफ का टू यानी ये वाले हिस्से की बात हो रही है, हो रही है। तो अब आप हमें बताइए वन बाय एक्स क्या होगा अगर हम माइनस वन से टू जाएं। एक वैल्यू, एक वैल्यू तो ये हो गया कि अगर ये देखो ये कहां जा रहा है, माइनस इन्फिनाइट जा रहा है, इधर जा रहा है माइनस इन्फिनाइट, तो जो वन बाय एक्स की वैल्यू होगी वह माइनस इन्फिनाइट से कहां तक होगी, माइनस वन तक होगी। कहां तक होगी, माइनस वन तक होगी। इस पे इक्वल टू कभी नहीं लगता, प्लस इन्फिनाइट और माइनस इन्फिनाइट पे कभी भी इक्वल टू नहीं लगता। और, और देखो ग्राफ से हम कर ले, लेकिन ग्राफ बनाने का जरूरत नहीं है अगर आप एक बार सीख जाओगे तो। अब यहां देखो, अगर x की वैल्यू टू है, अगर x की वैल्यू टू है तो बताओ वन बाय एक्स यानी y की वैल्यू क्या है, वन बाय टू से प्लस इन्फिनाइट, तो वन बाय टू से प्लस इन्फिनाइट।
वन बाय एक्स की वैल्यू है ना, y लिख दो इसको, ये y है, x मत लिखो y लिखो, ये y है। वन बाय टू से कहां तक, प्लस इन्फिनाइट। या इसी चीज को हम ऐसे लिख सकते हैं, y belongs to minus infinite से माइनस वन पे क्लोज, और का मतलब यूनियन, वन बाय टू से इन्फिनाइट। ठीक है, लिख लो इसको। तो हमने एक ग्राफ से आपको समझा दिया इस चीज को। इतना ग्राफ बनाने का एक्चुअल में जरूरत ही नहीं है, अगर आप समझ जाओगे तो। अगर आप समझ जाओगे ना तो इससे सवालों को करने के लिए ग्राफ बनाने का जरूरत ही नहीं है। अभी हम नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहे हैं तो हमें वन बाय एक्स का मान निकालना है। ये एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनाता है, ये एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनाता है। देखो राज की बात इसमें क्या है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें राज की बात भी दिखेगा। तो राज की बात क्या है सर? देखो राज की बात ना राज नहीं रहने दीजिए, देखो क्या है राज की बात। ठीक है, अब देखो राज की बात क्या है। जब x की वैल्यू नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है और आपको वन बाय एक्स की वैल्यू निकालना, मतलब y की वैल्यू निकालना है, तो एक हो क्या रहा है, एक माइनस इन्फिनाइट, देखो ध्यान से, माइनस इन्फिनाइट और ये वाला वैल्यू रेसिप्रोकल में, तो माइनस वन का रेसिप्रोकल माइनस वन ही होगा, और इसका रेसिप्रोकल वन बाय टू से कहां तक, प्लस इन्फिनाइट। और याद रखिएगा माइनस इन्फिनाइट और प्लस इन्फिनाइट पे कभी भी इक्वल टू नहीं लगता, ये बात हम पहले ही आपको बता चुके हैं। एक और सवाल से हम क्लियर करते हैं, देखो ग्राफ से तो हमने एक बात समझा दिया, जैसे एक और सवाल से क्लियर करते हैं। जैसे मान लो हमने x की वैल्यू ले लिया, अलग कलर लिया, हमने x की वैल्यू ले लिया माइनस टू से मान लो हमने थ्री ले लिया, हमें वन बाय एक्स का मान चाहिए, प्लीज ध्यान देना। तो एक्चुअल में तो ग्राफ ये है, अगर हम ग्राफ से जाएंगे तो, अगर हम ग्राफ से जाएंगे तो ग्राफ हमारा यही है, फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट यूं बनेगा ऐसे, यूं बनेगा ऐसे सर। तो अगर हम x माइनस टू लेते हैं, अगर हम x माइनस टू लेते हैं, प्लीज समझना, अगर हम x माइनस टू लेते हैं तो यहां कहीं लेंगे माइनस टू, तो y बराबर वन बाय एक्स है, तो अगर हम यहां माइनस टू रखते हैं तो y की वैल्यू हाफ आएगी, और हाफ कहां पे आएगी, माइनस हाफ आएगी, तो माइनस हाफ यहां कहीं होगा। और अगर हम x का वैल्यू थ्री लेते हैं तो थ्री यहां कहीं होगा x, तो y की value one by three, one by three यहां होगा मान लो। तो ग्राफ के जिस हिस्से की बात हो रही है ना, वह हिस्सा कौन है बताओ तो आप, ये वाला हिस्सा है, और भाई माइनस टू से थ्री में ये वाला हिस्सा है, ये हिस्सा है ना। तो आप बताओ, आप बताओ y की वैल्यू कहां से कहां तक है, तो y अगर आप देखोगे तो y जो है वह माइनस इन्फिनाइट से इक्वल टू नहीं लगेगा यहाँ, y जो हमारा है वह माइनस इन्फिनाइट से कहां तक है बोलो, माइनस वन बाय टू तक ना, माइनस वन बाय टू तक। और बोलो और क्या है, y जो है वन बाय थ्री से कहां तक, प्लस इन्फिनाइट तक। इसी को आप यूनियन में लिख सकते हो। तो ये बात अपने दिमाग में बैठा लो कि ऐसे सवालों का करने का तरीका है माइनस इन्फिनाइट से इसका रेसिप्रोकल और फिर इसका रेसिप्रोकल से प्लस इन्फिनाइट तक। ठीक है, डायरेक्ट बनाएंगे सवाल को, लिख लीजिए इसको। अगला सवाल से हम डायरेक्ट बनाएंगे, अगले सवाल से हम डायरेक्ट बनाएंगे। आइए डायरेक्ट बनाते, देखो आइए अब डायरेक्ट बनाते क्वेश्चन को, देखो डायरेक्ट बनाते हैं। अगर x हमारा माइनस थ्री से फाइव है और हमें बोले वन बाय एक्स क्या होगा, नेगेटिव टू पॉजिटिव, फिर हम पॉजिटिव टू पॉजिटिव सीखेंगे, बस ध्यान दो यहाँ पे। तो आप बताओ वन बाय एक्स क्या होगा, वन बाय एक्स मतलब y की वैल्यू पहले माइनस इन्फिनाइट, माइनस इन्फिनाइट से इसका रेसिप्रोकल क्या, minus one by three, please ध्यान दो, और वन बाय एक्स इसका रेसिप्रोकल वन बाय फाइव से कहां तक, प्लस इन्फिनाइट। फिर से बन गया, बोला जाए कोई भी सवाल आप आराम से बना सकते हो। मान लो हमारे पास सवाल है x की वैल्यू माइनस फाइव से।
फाइव हो तो आप बताओ वन बाय एक्स क्या होगा? एक होगा माइनस इन्फानाइट से इसका reciprocal minus one by five और वन बाय एक्स की वैल्यू इसका रेसिप्रोकल वन बाय फाइव से कहां तक? Plus infinite. क्लियर? देखो प्लस इन्फानाइट माइनस इन्फानाइट में कभी भी इक्वल टू नहीं लगता, अगर गलती से लग रहा है तो उसको आप समझ जाइए। क्लियर? अगले क्लास में हम इससे रिलेटेड और भी सवालों को करेंगे साइन के फंक्शन में लेके। ठीक है, आज इतना ही रखिए, मिलेंगे फिर अगले क्लास में। नोट्स को प्रॉपर ढंग से बनाइए अगर आप एग्जाम पास करना चाहते हैं तो। अभी एग्जाम में आपका वक्त है तो अच्छे से पढ़िए। ठीक है, जहां से भी लोग पढ़ रहे हैं, हमने यहाँ पे देखा कि लोग वेस्ट बंगाल से भी जुड़े हुए हैं, लोग उड़ीसा से भी जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो मन से पढ़ें।